दोस्तों इस वीडियो पे हम बात करेंगे class 12th chemistry का एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। यानी कि अगर बात करें हर बार का मतलब यह है कि आपके देखिए छः से सात सेट आते हैं, जिसमें से मान लीजिए किसी न किसी सेट में हंड्रेड परसेंट आता है। इसी का एक और होता है, जैसे आपका विक्टर मेयर परीक्षण है, एक होता है ल्यूकास परीक्षण। तो ये दो क्वेश्चन इधर उधर सेट में घूमते रहते हैं, ठीक है। तो आपको ये दोनों क्वेश्चन तैयार करना है। यहाँ पर इस वीडियो में विक्टर मेयर परीक्षण की बात करेंगे और एक वीडियो आपका ल्यूकास परीक्षण के ऊपर जल्द आने वाला है। तो चलिए जानते हैं विक्टर मेयर परीक्षण में क्या होता है। सबसे पहली बात आपको बता दें कि ये एक प्रकार से एल्कोहलों का परीक्षण होता है, ठीक है। मतलब आपको इस विक्टर मेयर परीक्षण के माध्यम से एल्कोहलों की पहचान को बताना होता है कि कौन सा एल्कोहल प्राथमिक है, कौन सा द्वितीयक है, कौन सा तृतीयक है, ये चीज़ इनको बताना होता है। चलिए थ्योरी में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और इतना ही आपको लिखना है जितना मैं बता रहा हूँ। पूरा पाँच नंबर का क्वेश्चन है, इसमें रिएक्शन के साथ आपको समझना है। देखिए इस विधि में एल्कोहलों का परीक्षण अभिक्रिया द्वारा, अभिक्रियाओं द्वारा किया जाता है, मतलब रिएक्शन के थ्रू इसका परीक्षण होगा, मतलब जांच होगी। अंत में रंग का प्रेक्षण किया जाता है, मतलब उसके बाद जब रिएक्शन कराएंगे जो भी हमें रंग प्राप्त होगा उसी का परीक्षण फिर से किया जाएगा। प्रत्येक एल्कोहल की क्रम से एच आई, देखिए एल्कोहल की अब जैसे हमें जांच करनी है तो इसमें प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक मैं आपको रिएक्शन में अभी बताऊंगा। तो इनकी क्रम से H I, A G N O two, ठीक है, एवं नाइट्रस अम्ल से क्रिया कराई जाती है। फिर एन ए ओ एच के प्रभाव का परीक्षण किया जाता है एंड एक परसेंट एल्कोहल रक्त जैसा लाल रंग देता है और इसे बोलेंगे यहाँ पर दो अंश एल्कोहल जो होता है ये आपका नीला रंग देता है और जो आपका तीन अंश एल्कोहल होता है वो कोई रंग ही नहीं देता। मतलब समझना ये है, एक अंश बोलते हैं ए मतलब जो प्राथमिक एल्कोहल होते हैं, प्राथमिक एल्कोहल लाल रंग देगा जब उसका लास्ट में परीक्षण कराएंगे। द्वितीय का आपका जो दो अंश जिसे बोलते हैं वो नीला रंग देगा और तृतीय का आपका कोई भी रंग नहीं देता। क्लियर है। अब रिएक्शन को ध्यान से समझिएगा, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है। देखिए जो आपका प्राथमिक एल्कोहल होगा इस रिएक्शन में आपको कैसे करना है पूरा मैं आपको एक एक करके समझाऊंगा, ठीक है। प्राथमिक का भी, द्वितीयक का भी, तृतीयक का भी, तीनों की रिएक्शन हम लोग यहाँ पर जानने वाले हैं। और यही मेन पॉइंट होता है, रिएक्शन ही आपको समझ में नहीं आती और यही बोर्ड एग्जाम में भैया पूरा पांच नंबर के लिए आता है। तो ये चीज आप लोग हंड्रेड परसेंट ध्यान दीजिएगा। चलिए देखिए जो प्राथमिक अल्कोहल होता है इसमें यहाँ पर क्या है, R single bond C H. अब यहाँ पर कोई आपका एल्किल ग्रुप जुड़ सकता है, ठीक है ना, आर की जगह पर। तो सी एच टू ओ एच इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सी एल्केन और इसको यहाँ पर बताया कि पहले आपको एच आई से क्रिया करानी है। अब हमें कोई भी अचानक से एल्कोहल दे दिया जाएगा, वहां पर यह डिसाइड नहीं रहेगा कि ये प्राथमिक है, द्वितीयक है, तृतीयक है। जब हमें पूरा रिएक्शन कराएंगे जो रंग मिलेगा वो हम पहचान पाएंगे। तो इसको एच आई से रिएक्शन कराते हैं हाइड्रोक्सी एल्केन की, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या बनता है आपका ये बनता है आर सी एच टू और यहाँ पर आई, ठीक है ना। इसमें आपका जो OH है और ये H, इसका H two O का जो परमाणु है, अणु है, तो क्या है, तो यहाँ से माइनस हो जाता है, ठीक है ना। तो माइनस एच टू ओ कर सकते हैं आप, ये अलग हो गया और ये आई इसके साथ जुड़ के यहाँ पर आयोडो एल्केन बना देता है। अब फिर इसके बाद कहा यहाँ पर, उसके बाद क्रम से यहाँ पर A G N O two का रिएक्शन कराना है, तो इसमें A G N O two का कराए तो फिर बन गया नाइट्रो एल्केन, ये आपके सामने आर सी एच टू और यहाँ पर इसका एन ओ टू इसमें जुड़ गया, ठीक है ना। और यहाँ से ए जी आई आपका ये अलग हो गया, ऐसे मतलब क्रम से आप समझिएगा, है ना। ए जी आई ये आपका अलग हो गया, ऐसे हो गया। अब पुनः से आपको क्या करना है, नाइट्रस अम्ल से कह रहा ना, इसमें नाइट्रस अम्ल से क्रिया कराई जाती है, तो यहाँ पर एच एन ओ टू यानी नाइट्रस अम्ल से जब रिएक्शन कराएंगे तो फिर आपका यहाँ पर क्या बनता है, ये नाइट्रोलिक अम्ल बनता है, जो कि आपके सामने R single bond C double bond N single bond O H और सिंगल बॉन्ड एन ओ टू, इसको बोलते हैं नाइट्रोलिक अम्ल, ठीक है, क्लियर है। इतना करने के बाद क्रिया कराई जाती है, फिर कह रहा है NaOH के साथ प्रभाव में परीक्षण किया जाता है। तो जब आपको यहाँ पर NaOH के साथ इसका प्रभाव में नाइट्रोलिक अम्ल का जो है परीक्षण करेंगे तो जो प्राथमिक अल्कोहल होगा वो रक्त जैसा लाल रंग देता है। ये रिएक्शन हर एक उसमें स्टेप में होगी जो हमने उत्प्रेरक लिए हैं, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक सभी में होगी। तो रक्त जैसा लाल रंग मिलता है आपको, स्पष्ट बताया गया है एक अंश अल्कोहल में। अब ये तो क्लियर है, दो अंश अल्कोहल की बात करते हैं, इतना रिएक्शन आपका ये एक अंश का है, है ना, प्राथमिक अल्कोहल का। अब द्वितीयक अल्कोहल में समझिए, इसी में आपको इसी प्रकार से आई से ए जी एन ओ टू से एच एन ओ टू से एन ए ओ एच से सारा कुछ ऐसा ही होगा, ठीक है। देखिएगा आपके सामने यहाँ पर डबल आर है ना ऐसे, तो इसको द्वितीयक बोलते हैं, ठीक है। तो आर आर सिंगल बॉन्ड के साथ सी एच ओ एच, आई से पहले कराना है, जब आप कराएंगे तो इसके बाद बनता है यहाँ पर आपका क्या बनेगा, iodo alkane, R single bond R single bond C H और यहाँ पर आई। फिर इसके बाद यहाँ पर इसमें क्या कराया था, ए जी एन ओ टू से, तो यहाँ पर फिर से ए जी एन ओ टू से कराया गया। अब इसके बाद पुनः से आपका यहाँ पर ए जी एन ओ टू से कराने पर क्या बना था, नाइट्रो एल्केन, तो यहाँ पर भी आपका नाइट्रो एल्केन बन गया, आर आर सी एच और यहाँ पर एन ओ टू जुड़ गया। इसके बाद नाइट्रो एल्केन के बाद यहाँ पर एच एन ओ टू से कराया गया था, तो यहाँ पर भी आपको एच एन ओ टू से कराना है। देखिए आगे करा है, अब आगे जगह नहीं तो नीचे इसका चल रहा है, ठीक है ना, स्टेप। तो इससे कराए तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में बनता है सिंगल बॉन्ड are के साथ यहाँ पर कार्बन जुड़ेगा और सिंगल बॉन्ड के साथ NO2 और सिंगल बॉन्ड के साथ NO, इसको बोलते हैं स्यूडोनाइट्राल। क्या बोलते हैं, स्यूडोनाइट्राल बोलते हैं। और जब इतना बोलेंगे तो यहाँ से इसका NaOH के साथ जैसे इसमें परीक्षण किए थे लास्ट में, वैसे ही यहाँ पर इसका भी करेंगे द्वितीयक अल्कोहल का। तो द्वितीयक अल्कोहल का जब परीक्षण करते हैं तो ये नीला रंग देखता, देता है। और ये मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि दो अंश जो अल्कोहल है द्वितीयक, ये नीला रंग देखता है, ठीक है ना, देता है। और अब बात करते हैं तृतीयक यानी कि तीन अंश अल्कोहल की, इसमें भी आपका यही प्रोसेस चलेगा, I A G N O two H N O और यहाँ पर एन ए ओ एच, तो ये इसमें कोई भी रंग नहीं प्राप्त होगा। तो चलिए इसको भी करते हैं कैसे आखिरकार ये आएगा।
तो देखिए आपका तृतीयक एल्कोहल यानी कि इसे बोलते हैं तीन अंश, ठीक है ना, तीन अंश एल्कोहल भी बोलते हैं या टर्सरी भी बोल सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, तृतीयक एल्कोहल में आपके पास यहाँ पर देखिए तीन आर कर देना है, ठीक है ना, एल्किल ग्रुप यहाँ पर थ्री हो जाएंगे, है ना। तो ये सारे के सारे सिंगल बॉन्ड के साथ कार्बन से जुड़ेंगे और यहाँ पर क्योंकि आपको पता है कार्बन की जो संयोजकता होती है वह चार होती है, है ना, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, चार होती है। तो चार संयोजकता के साथ ये जुड़ गया और यहाँ पर OH इसलिए जुड़ा क्योंकि ये अल्कोहल ग्रुप का आपका क्रियात्मक समूह होता है, ये जुड़ गया। पहले स्टेप में आपसे कहा था कि आपको किससे HI से रिएक्शन करानी है। जब आप HI से कराएंगे हाइड्रोक्सी एल्केन का तो यहां से क्या बनता है, ये आपका बनेगा, देखिए थ्री आर है, ये उसी प्रकार से रहेगा। इसका हाइड्रोजन निकल के एच ओ एच जो है ये HI के साथ यहाँ पर माइनस कर देंगे आप लोग एच टू ओ, ये इसका निकल गया, बचा क्या आई, तो यहाँ पर C के साथ ये आई जुड़ जाएगा और ये OH आपका H के साथ यहाँ पर H2O के रूप में निकल गया। तो यहाँ पर देखिए CI ये जुड़ गया ना ऐसे, ये दूसरा स्टेप है। तीसरे स्टेप में आपने देखा था कि आपको AgNO2 से कराना है रिएक्शन, तो ये तीसरा सेकंड स्टेप में आप जब इससे कराएंगे तो यहाँ पर देखिएगा ये आपका आर आर करके सिंगल बॉन्ड कार्बन और यहाँ पर ये सिंगल बॉन्ड और यहाँ से Ag और ये आई आपका ये माइनस हो गया AgI, ठीक है ना, सिल्वर आयोडाइड, ये आपका अलग हुआ। अब जब इतना अलग हो गया तो यहाँ से ये NO2 बचा जो कि इसके साथ आपका जुड़ जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, ये आ गया। नेक्स्ट आपने देखा कि HNO2 से रिएक्शन करानी है नाइट्रस अम्ल से, तो जब नाइट्रस अम्ल से कराते हैं तो भैया यहाँ पर इस तृतीयक अल्कोहल में यही एक खासियत है कि इसमें कोई रिएक्शन ही नहीं होता, समझ रहे हैं, कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। और जब कोई रिएक्शन नहीं होगा तो NaOH आपका कोई रिएक्शन भी नहीं करेगा, और जब कोई रिएक्शन नहीं करेगा तो कोई रंग ही आपको प्राप्त नहीं होगा। बस लास्ट में इतना ध्यान देना है कि जब N O, HNO2 से रिएक्शन कराएंगे तो कोई भी रिएक्शन नहीं होगी और ना ही NaOH से परीक्षण होगा, तो बस यहाँ पर कोई रंग भी नहीं मिलेगा। तो I hope आपने इसको विक्टर मेयर परीक्षण को अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। बहुत ही ईजी है लेकिन इंपॉर्टेंट भी है, पूरा पांच नंबर बोर्ड एग्जाम में ये आएगा और आपको पांच नंबर फोड़ना है। मैंने बताया कि ये आएगा या तो आपका एक है ल्यूकास परीक्षण, ठीक है, उसको हम जल्द यहाँ पर लाने वाले हैं, तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि वीडियो मिस ना हो, ठीक है ना। तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट, दोनों को करना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।